Friends, welcome to my channel once again. Friends, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है रक्त यानी blood, जिसे हम रुधिर, लहू कहते हैं। तो मैंने आज छोटी सी जानकारी रक्त के ऊपर इकट्ठा किया है, जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। रक्त तरल पदार्थ या द्रव है। जो भी blood होता है फ्रेंड्स, वो एक तरल पदार्थ होता है, मतलब वो लिक्विड फॉर्म में होता है, जो रुधिर वाहिनियों के अंदर लगातार बहता रहता है। हमारे शरीर में जो रुधिर वाहिनियाँ होती हैं, ये एक नली का काम करती हैं, जिसके थ्रू मतलब हमारे बॉडी में जो भी बॉडी के भाग होते हैं, जितने भी हिस्से होते हैं, वहाँ तक blood पहुँच पाता है थ्रू ये जो रुधिर वाहिनियाँ होती हैं उनके द्वारा। रुधिर वाहिनियों में प्रवाहित होने वाला यह गाढ़ा कुछ चिपचिपा, मतलब जो blood होता है वह गाढ़े गाढ़ा होता है, मतलब थोड़े गाढ़े के फॉर्म में होता है, कुछ चिपचिपा होता है। लाल रंग का द्रव्य एक जीवित ऊतक है। लाल रंग का द्रव्य होता है और यह एक जीवित ऊतक है। यह प्लाज्मा व रक्त कणों से मिलकर बना होता है। तो अभी मैं प्लाज्मा के बारे में एक छोटी सी जानकारी आप सभी को दूंगी। तो पहले इसमें देख लेते हैं, रक्त में यह प्लाज्मा व रक्त कणों से मिलकर बना होता है। तो आइए यहाँ पे देखते हैं प्लाज्मा की छोटी सी बातें। पहले blood में देख लेते हैं प्लाज्मा का रोल। प्लाज्मा वह निर्जीव तरल माध्यम है जिसमें रक्त कण तैरते रहते हैं। जो भी प्लाज्मा का जो भी मतलब रोल रहा रहता है वो ये होता है, इसमें रक्त कण तैरते रहते हैं, पड़े रहते हैं और प्लाज्मा के सहारे ही सभी कण शरीर के समस्त भागों तक पहुंच पाते हैं। जो प्लाज्मा का रोल होता है वही मतलब समी, सभी कणों को, प्रोटीन्स को, हार्मोन्स को शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाने का कार्य करता है। यहाँ पे प्लाज्मा के बारे में देख लेते हैं। यह हल्के पीले रंग का तरल घटक है जिसमें रक्त कोशिकाएं पड़ी रहती हैं। जैसे कि मैंने ऊपर बताया है, ये हल्के पीले रंग का होता है, स्लाइटली येलोइश होता है और यह रक्त कोशिकाएं जिसमें पड़ी रहती हैं उसी का कार्य करता है, उनके माध्यम, उनके सहारे का कार्य करता है। यह रक्त का सबसे बड़ा हिस्सा होता है। जो भी blood होता है ना फ्रेंड्स, उसका सबसे बड़ा हिस्सा प्लाज्मा होता है। प्लाज्मा में पानी, लवण यानी मतलब नमक वाला जो नमकीन पदार्थ है, पानी, लवण और एंजाइम्स होते हैं। जो प्लाज्मा होता है उसमें पानी, लवण और एंजाइम्स पाए जाते हैं। यह कुल रक्त का पचपन परसेंट भाग है, मतलब जितना भी blood होता है, blood की संरचना का पचपन परसेंट भाग ये है। इसका कार्य पोषक तत्वों, प्रोटीन्स व हार्मोन को शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाने का है। जो भी मतलब इसका मेन रोल है ना फ्रेंड्स प्लाज्मा का, उसका यही रोल है कि शरीर के विभिन्न भागों में प्रोटीन्स, हार्मोन्स जो भी कण होते हैं उनको पहुंचाने का कार्य होता है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा आज का यह टॉपिक रक्त के बारे में ज़रूर बताइएगा।